नमस्कार आप देख रहे हैं बिहारी निज मैं हूँ आपके साथ अभे विशाल बिहार के मुख्यमंतिर नितीस कुमार ने गोपालगन जीला के भोड़े विधान सभा में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि राज़त के पती-पत्नी वाली सरकार में पहले सिर्फ 700 मेगावाट ही बिजली की खपत हो दी थी लेकिन अब 6000 मेगावाट बिजली की खपत हो रही है इसके अलावा उन्होंने राज़त के 10 लाख नौकरी देने के वादों पर भी जम कर तंज कसा आईए देखते हैं क्या कहा नितिश कुमार ने चुनावी जनसभा को संभोधित करते हुए अब ये कोरोना के चलते जो चुनाव का समय है इसको बहुत सिमित रखा गया है पहले जो चुनाव होता था इतना समय होता था कि हर जगा हम दोग जरूर चले जाते हुए अब ये तो असंभाव है कि हर जगा पहुँश सकें लेकिन इस धर्ती पर आने का मौका मिला इस जिरादेई विधान सवाद शित्र में मैं सबसे पहले राजिंद्र बागु की धर्ती का मैं नमन करता हूँ एतिहासिक भूमी का नमन करता हूँ और आप सब लोगों को महर्दे से धन्यवाद देता हूँ हमारे साथियों ने संचेप में अपनी बातें कही है लेकिन सब महत्वपून बातें कह दी गई पहले जिन लोगों को मौका मिला था पंदरा साल उन लोगों ने कोई काम नहीं किया बिहार का बुरा हाल कर दिया जंगल राज कायम कर दिया ऐसी ऐसी घटनाएं घट रही थी सामुहिक नरसंगार की लोगों के अपहरण की क्या बुरा हाल था बिहार की कितने व्यापारी यहां से भाग कर बाहर चले गए थे कितने चिकित्सकों को क्या क्या जेलना पड़ा था अनेक लोग भी बिहार चिकित्सक भी बिहार शोतर के बाहर से ले गयते काम करने का मौका कोई मामूली बात नहीं है ये लोगों पंद्रह वर्स मिला पती पत्नी को लेकिन काम क्या किया बिहार की सेवा क्या की और जब बिहार के लोगों ने हम लोगों को काम करने का मौका दिया इंडिये को काम करने का मौका दिया तो उसके पहले ही हमने क्या एलान किया कि अगर मौका मिला तो हम लोगों का लक्ष है नियाए के साथ विकास का और उसका मतलब है हर इलाके का विकास और समाज के हर तबके का मुठान अब देख लिजिए कि पूरे बिहार के किसी भी इलाके की कोई उपिक्षा की गई समाज के हर तबके को आगे बढ़ाने के लिए प्रयास किया गया जो लोग किनारे पड़े हुए थे उनको मुखधारा में लाने के लिए उनके लिए विसेश पहल चाहें बहिलाएं हो अनुसूची जाती जन जाती के लोग हो अति पिछले वर के लोग हो अलवसंक्यक संबदाय के लोग हो साब लोगों को आगे बढ़ाने के लिए और विसे इस पहल किया गया किसी के उपेक्षा नहीं की गई सब के हित में काम किया गया तो आज जो उसके बाद मौका मिला बताईए बहिलाएं कितनी जन्परतिन थी पहले बहिलाओं को अवसर मिलता था पंचाइती राज संस्थाओं में नगर निकायों में हमने बहिलाओं के लिए पचास प्रत्सत का आरक्षन किया अनुसूचित जाती अनुसूचित जन जाती को सोलह प्रत्सत और एक प्रत्सत करमसा अकी पिछले वर को बीस प्रत्सत कितनी बड़ी संख्या में लोग जन प्रत्रिन्दी के रूप में समाग की सेवा करने लगे और इसे समाज में प्रेम का भाईचारे का और सद्भावना का महौल पैदा हुगा और तब से लेकर हम लोगों ने अपराग पर नियंत्रण किया हम बराबर क्या कहते थे क्राइंग कोरप्शन कॉमिनलिजन यानि अपराग हो भरस्ताचार हो सांप्रदाइक्ता हो हम लोग इसको बरदास्त नहीं करेंगे और जो भी ज़रूरी काम है हम सब वो करते रहेंगे समाज में प्रेम भाईचारा और सद्भावना के लिए यही काम करते रहें अब क्या अपराग का दर था आज अपराग का दर कितना नीचे चला गया यह तो कोई दावा कर ही नहीं सकता है कि हर आदमी ठीक हो जाए कुछ रख कुछ तो बाएं दाएं इधर उधर गरबड करने वाला दोग होता ही है लेकिन इस सब चीजों के बावजूर अपराग का दर कितना नीचे चला गया कि इंद्र सरकार के द्वारा प्रकासित होता है हर राज्जी का जो अपराग का आख्रा है अब उस आख्रे के आधार पर रास्टी अपराग अभिलेक मूरो के द्वारा दोहजार अठार का जो आख्री अभी प्रकासित हुआ उसके मुतादिक अब बिहार अपराग के मामले में कितना नीचे चला गया इतनी बड़ी आवादी का और इतना बड़ा राज लेकिन अपराग के मामले में 23 नंबर हो गया हम लोगों ने विकास का काम किया अब पहले बिहार का क्या था राज शकल घरे रूट पाद के माध्यम से जो यहां की परिसंपत्ती थी 76,466 करोड अब वो बढ़कर के 4,17,977 करोड यानि अब सोच लिजिए कि कितना विकास का काम हुआ यानि बिहार के विकास दर में 12.8 प्रत्शत की ब्रद्धी प्रतिवर्ष और आम आदमी के आमदनी में साढ़े 10 प्रत्शत की ब्रद्धी ये सब काम हम लोगों ने किया है कितना सडक बनवाया कितना स्कूल बनवाया लड़की पढ़ नहीं पाती थी पुसा की योजना साइकील योजना अब कितनी लड़कियां पढ़ने लगे महिलाएं कितनी जन पर दिने दिया है महिलाओं को और ज़्यादा जागरू करने के लिए हमने जीविका समू का कठन किया वर्ल्ट बैंक से करद ले करके और जो जीविका समू का कठन किया दस लाग का मेरा लक्ष ता दस लाग का लक्ष पुरा हो गया अब उसके आगे जा रहा है और एक करोर भीस लाट से ज़्यादा महिला है जीविका समू से जुड़ गई है कितनी उनमें जाकृती आई है परिवार की आमदरी कितनी बढ़ रही है एक एक काम के लिए हम लोगों ने काम किया समात के उठ्थान के लिए और जो हम तो भात कर रहे हैं मिडल स्कूल और हाइ स्कूल का लड़कियों की संख्या to हाइ स्कूल में इतनी कम इतनी बड़ी आवादी ने 1,270,000 से भी कम और अब लड़कियों की संख्या बरावर हो गई लेकिन एक बात जान लीजिए प्रात्मिक विद्याले में भी सारे बारा पर से बच्चे बच्चियां बाहर रह जाते थे हमने उसका सर्वेक्षन किया कि कौन लोग है जो सबसे दिक बाहर है जो महांतलित संबदाय के लोग और अब संच्यक संबदाय के लोग सबसे दिक वो बाहर रहते हमने टोला सेवक तालिमी मरका स्वेंग सेवक में तीस अज्जार के करीम लोगों को लगा करके बाहर पढ़ा करके स्कूल तक पहुचाना शुरू किया और अब स्कूल से बाहर रहने वालों के संक्या नके बराबर हो गई आधा प्रक्सत से भी कम तो कौन शेत्र है कहां सडक था कहां बिजली थी आप जरा इंचोजों को देख लिजिए और कहां जो स्कूल था कहीं गाओं में दिखाई पड़ता था एक एक काम हम लोगों ने किया पहला पांस साल से बिजा दे दुसरा पांस साल और तीसरे पांस साल का काम मिला तो हमें और आगे बढ़ाने के लिए साथ निश्य की बात कहीं और उस साथ निश्य के माध्यम से आप बताईए कितनी संस्थाओं का दिर्वान हर जिला में इंजिनेरिंग कॉलेज हर जिला में पारामेटिकल संस्थान हर जिला में पॉलिटेक्निक संस्थान हर जिला में महिला आईटी आई हर जिला में जी एनिम संस्थान हर सब्डिवीजन में आईटी आई और एनिम संस्थान और लगबत सब जगा काम प्रारंब हो गया कई जगों पर विल्डिंग तक बन गया नए मेडिकल कॉलेज का निर्मान कितरा कम मेडिकल कॉलेज था सुरू भई हमने काम किया तीन मेडिकल कॉलेज का निर्मान पूरा होंगे आठ मेडिकल कॉलेज सिर्थ किंदर की साहिता से उसका काम चलना उसके अलावे और तीन मेडिकल कॉलेज का काम हम लोग सुरू करने जा रहे हैं तो एक एक चीज आउसी में नर्सिंग कॉलेज की स्थापना क्या किस चत्र में काम नहीं किया है और ये काम यहां पर हम लोगों ने करना प्राराम हो कर दिया जो गरीब परिवार के लड़के लड़किया है कुछ सिक्षा में नहीं जा पाती तो उनके लिए हम लोगों ने स्टुडेंट क्रेडिट कार्ट चार लाक रुपे तक की मदद और जो आग बच्चे बच्चे आगे पढ़ना नहीं चाहते हैं करना चाहते हैं तो घर से बाहर जाकर के कोई काम की तलास में निकलते हैं माता पिता को पैसा नहीं है कि वो उनको काम उनको पैसा दे सके वैसे लड़के लड़कियों को दो साल तक एक हजार रुप्या महीना की मदद स्वाइंग सहायता भटता उसको काते और उसके अलावे युवक और युवतियों को जो आगे नहीं पड़े हैं उनको कम्प्यूटर पर काम करना आवे तभी वो काम कोई मिलेगा हम ने इसके लिए कुसर युवक कारिक्रम शुरू किया कम्प्यूटर पर काम करना सीख लिया बाच्चित करना सीख लिया व्यवहार कैसा होना चाहिए ये सिखाया गया दस लाग से ज़्यादा युवत युवतियों ने इसकी ट्रेडिंग ली ये सब काम चलदा महिलाओं को हम लोग ने नगर निकाय में और पंचाइतिरा संस्थाओं में तो 50% का रक्षन दिया लेकिन उसके अलावे सरकारी सेवाओं में महिलाओं को 35% का रक्षन दे दिया पुलिस बन में महिलाओं को 35% का अरक्षन पहले यहां कि पुलिस बन में आपको महिलाओं नहीं दिखती थी अब आपको पुलिस बन में महिलाओं इतनी दिखती हैं साइदी किसी राज जिनों उतनी दिखें तो यह सब जो महिलाओं का उठान हुआ इन सब्चियों को गौर से याद करिएगा महिलाओं को 35 प्रस्त का बाकिस सभी सरकारी सेवाओं में अब कितनी बड़ी संक्या में महिलाएं सरकारी सेवाओं में आने लगी जब सुरू किया था हम लोगों ने स्कूल वाला काम तो प्राष्विक स्कूल में तो 50 प्रस्त का अरक्षन हमने बहिलाओं को दिया था तो ये सब काम जो किया और इसके अलावे बिजली तो नहीं थी हमने क्या टै किया था 2012 में 15 अगस्त को पट्ना के गांधी मैदान में जंडो तोलंग की अवसर पर जब बोलने का मौका मिलता है हमने एक बात कर दिया था बिजली की स्थिती कितना बुरा था हमने उसमें सुधार लाया है और अगर आगे बिजली की स्थिती में और सुधार नहीं लाएंगे तो हम 2015 में भोट मांगने नहीं जाएंगे और उसमें सुधार लाया और 15 में एलान कर दिया साथ निश्य में हर घर बिजली पहुँचाएंगे और 2018 के अंत में पहुँचाना था दिसंबर महीने में अब उसको दो महीना पहले अक्तुबर तक ही काम पूरा कर दिया अब उसके बाद कितने लोग और बिजली अपने अपने घरों में उसके भाद मी ले जा रहे हैं हमने का हर घर नल का जल पूरे देश में हर घर सौचाल है यहां भी हर जगा लगवख बन के तयार हर घर नल का जल एक कोरोना के चलते बीच में बादित हुआ लेकिन 83 प्रत्सत से भी ज़्यादा हो गया है अगले महीने दो महीने में यह पूरा काम हो जाएगा हर घर तक पकी गली और नाली का निर्मान यह सब काम हम लोगों ने काफी हद तक पूरा कर दिया तो जो साथ निस्टे किया उस पर हम लोगों ने काम किया भाई तो हम लोग तो सेवा करते हैं कुछ लोगों को अपना परिवार सब कुछ है हमारे लिए पूरा बिहार एक परिवार है और पूरे बिहार की सेवा करना ही हमारा धर्म है और इसी को लेकर हम आगे काम करते आ रहें, इतने दिन से मौका मिला, कभी हमने अपने बारे में कुछ सोचा है, हर समय हमारी एक ही चिंता रही है, कि हमारे समाज में प्रेम और भाइचारा रहे, और समाज आगे बढ़े, बिहार आगे बढ़े, हमने कई बातों की चर्चा कर और अब आगे अगर मौका दीजिएगा तो आपके बीच में इतना ही कहने आए कि अब हमने आपको हर घर बिजली तो पहुचा ही दिया अब पहले जब इनको 15 सान मौका मिला पती पत्नी राज में सहर में भी नाम मात्र की बिजली पूरे बिहार में इतना बड़ा राज ये म मात्र 700 मेंगावाट बिजली की खपत थी और अब हर घर बिजली पहुचा दिया छेहजार मेंगावाट से ज़्यादा बिजली की खपत हो रही है तो हम लोग तो ये सब काम करी दो है हर घर बिजली पहुचा दिया